बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबर से, जहाँ झारखंड में नए सिरे से राजनीतिक सरगर्मी तेज होगी। भाजपा आलाकमान ने राज्य में गतिविधियाँ बढ़ाने का निर्णय लिया है। इसी कड़ी में 7 जनवरी को केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह राज्य के दौरे पर आने वाले हैं। बीजेपी मिशन 2024 की शुरुआत चाईबासा से करने जा रही है। उन्होंने राज्य में चुनावी अभियान का आरंभ करने के लिए कोल्हान प्रमंडल के मुख्यालय चाईबासा को चुना है। तय कार्यक्रम के मुताबिक वे वहाँ प्रदेश स्तर के वरिष्ठ नेताओं संग बैठक कर दिशा निर्देश देंगे। वहीं बीजेपी के चाणक्य कहे जाने वाले अमित शाह के चाईबासा के संभावित दौरे पर प्रतिक्रिया देते हुए झारखंड कांग्रेस के प्रदेश प्रवक्ता राकेश सिन्हा ने कहा कि अमित शाह या भारतीय जनता पार्टी का कोई भी बड़ा नेता चाईबासा आए या कहीं और, अब राज्य की जनता इनके छल प्रपंच और षड्यंत्र में फंसने वाली नहीं है। राकेश सिन्हा ने कहा कि हिमाचल प्रदेश और दिल्ली एमसीडी के नतीजे बताते हैं कि देश की जनता इनको स्वीकार करने की स्थिति में नहीं है। उन्होंने कहा कि झारखंड में गठबंधन की सरकार ने इतनी बड़ी लकीर खींच दी है कि अमित शाह चाहे लाख कोशिश कर ले, इस बार उनका खाता राज्य में नहीं खुलेगा।
नहीं देखिए, माननीय मंत्री हैं, गृह मंत्री हैं, वो वो आ सकते हैं। आकर के झारखंड में बहुत ही पर्यटक स्थल है, वो घूमे फिरें। उनके आने से किसी प्रकार का कोई नुकसान ना तो महागठबंधन को होगी और न ही चुनाव पे इसका कोई असर होगा। स्वाभाविक तौर पे, क्योंकि जिस प्रकार इन लोगों ने छल प्रपंच और षड्यंत्र की बुनियाद पर अपनी नींव भारतीय जनता पार्टी ने रखी है, तो अब उस नींव को झारखंड जो है बर्दाश्त करने की स्थिति में नहीं है। झारखंड की जनता ने पहले भी भारतीय जनता पार्टी को नकारने का काम किया है। अब आने वाले हर चुनावों में भारतीय जनता पार्टी को झारखंड की जनता नकारने का ही काम करेगी, क्योंकि अब इनके छल और प्रपंच से झारखंड की जनता पूरी तरह आजिज हो चुकी है। तो अब माननीय गृह मंत्री आए, भाषण दें, पर्यटक स्थल का लुत्फ उठाएँ, मंदिर है, मंदिरों में पूजा करें, माँ छिन्नमस्तिके का आशीर्वाद लें, लेकिन अब जनता का आशीर्वाद उन्हें प्राप्त होने वाला।